तो नमस्कार दोस्तों मैं हूं मंदीप और आप देख रहे हैं मंदीप ब्लॉग्ज तो हमारे चैनल पर जैसे आपको लेटस से लेटस टूल्स के बारे में हम डटेल में जानकर ही देते हैं तो उसी सीरीज में आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आपके सामने तो इसके बारे में मैं आपको डेटेल में आज बताऊंगा कि इस प्रड़क्ट में हमें क्या-क्या देखने को मिलता है कौन-कौन से फीचर है तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट तो अगी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जार कर दो सब्सक्राइब इस तरह के हमने इस प्रड़क्ट के बारे में जिकर किया था तो यह दोस्तों यह चेंसो जो बीटी 478 मॉडल है और बात करूं आप बॉक्स में देख सकते हैं आपको यहां ब्रेंडिंग मिल रही है तो अभी बात करते हम इसकी कुछ डटेल के बारे में तो यहां जैसे आप पढ़ स है इसकी तो करते हैं दोस्तों बॉक्स को ओपन और देखते हैं इसके प्रड़क्ट को तो इस बॉक्स में सबसे पहले दोस्तों हमें मिलता है कि यूजर मैन्यूल तो जैसे अभी क्यम्रा थ데 फोकस नहीं कर रहा है जी यूजर मैनूल हम już हमें देखने को इसके बारे में प्रडक्ट के बारे में हम डटेल में सारी जानकारी इस यूजर मैन्यूल से देख सकते हैं कि क्या हैdefined की स्पेसिफिकेशन हैं जैसे यहां साथ में मिलते हैं इसकी जो safety plate है वो हमें साथ में मिलती है दोस्तौर है कि और इसको चैन को ल्यूब करने के लिए हमें एक oil की बाटल मिलती है और कुछ टूल्स मिलते हैं मैं इसमें एलन की हो गया स्कूरू ड्राइवर हो गया तो यह कुछ टूल्स हमें इसके साथ में मिलते हैं तो इन सबी को हम डालते हैं एक बार फिर बॉक्स में और मैं आपको में प्रड़क्ट के बारे में अभी थोड़ा ब्रीफ में बताता हूं तो बाक सबसे पहले अगर बात करें हमें यहां पे ब्लैक और की ब्रेंडिंग देखने को मिल जाती है और में सारी effectivement यहां पे मेंशटरS he और उसके बाद दूस्तो काफि हैवी ड्यूती मोटर है इसमें पन। तो साथ में दूस्तों हमें काफी हैवी ड्यूटी चेन मिलती है जो इसमें जो इसके ब्लेड्स हैं तो काफी हैवी ड्यूटी और काफी शाप ब्लेड्स हैं इसके तो जो इसको और एफिशेंट बनाती है तो थोड़ा कैमरा फोकुस नहीं करना मैं आपको दिखा रहा हूँ काफी heavy duty chain मिलती है हमें इसमें और यहां पे इस तरफ हमें इसमें grip करने के लिए इसको use करते हैं तो इस तरह से use करने के लिए यहां पे हमें grip मिल जाता है यहां से हम इसको use करते हैं और बहुत ही easy to access यहां पे इसका trigger दिया गया है और trigger को lock करने के लिए switch इस तरफ दिया गया है और जैसे मैंने आपको बताया एक हमारे channel पे इसको assemble करने की किसी भी channel को assemble करने की video channel पे है तो आप जब भी इसको purchase करते हैं तो उसका आप reference ले सकते हैं कि उसको कैसे assemble करना है और proper इस unit को भी आने वाले time में मैं इसकी assembling की एक video डाल दूँगा जिसमें आपको पता लगेगा कि purchase करने के बाद अगर आप इसको assemble करते हैं तो आप किस तरह हैं इसको assemble करेंगे और यहां से इसकी chain को जो tight और lose हमने करना है तो वो function दे रखा है और बहुत ही ज्यादा user friendly है जैसे आप देख सकते हैं कॉड की quality काफी heavy duty कॉड इसमें इस्तमाल की गई है और मैंने आपको पहले भी बताया है कि काफी heavy duty 1900 watt की इसमें motor है दोस्तों तो जिससे इसका वरक बहुत ही ज्यादा efficient हो जाता है बाकि इसका buying link है जो मैंने वह नीचे वीडियो के description में दे रखा है तो आप वहां पर जाके क्लिक करके इसके prices और detail के बारे में जानक सकते हैं तो अगर आप अभी तक वीडियो पर हैं तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज चैनल को subscribe कर लें और वीडियो का like and share जरूर करें तो मिलते हैं इसी तरह की किसी और वीडियो में till then goodbye